हेलो फ्रेंड्स, वाट्स इन माई प्लेट टुडे, यही मैं आपको बताने जा रही हूँ, मैं हूँ आपकी अपनी डॉक्टर उमाश्री, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स कैसे हैं, आप लोग उम्मीद करती हूँ, आप प्रसनता से होंगे, आ साउथ में यह जगे-जगे मिलता है, हाला कि मैंने साउथ में जो इड्ली खाई थी उसकी तुल्णा नहीं कर सकती, लेकिन यह भी बहुत बढ़िया बनी है, इसमें मैंने दही डाला है, और इंस्टेंट इड्ली बनाई है मैंने, मतलब दही में सूजी मिला के रखी नहीं तूरंत ही बना ली और इसकी मतलब सॉफ्ट बनी है, यह इसमें मैंने खाने का सोडा, कुकिंग सोडा यूज किया है, इनों भी डाल सकते हैं, यह मैंने लौकी और तूहर की डाल मिक्स करके बनाई है, अच्छली मेरे गर में लौकी मैंने तीन-चार दिन पहले बनाई थी और तीन-चार दिन से रखी थी यह फ्रिज में, खराब नहीं हुई थी फ्रेंड्स, तो मैंने सोचा यह सांबारी बना लूँ, मैंने इसमें सांबार मसाला डाला है, टमरिंड होल डाल दी मैंने, पानी में भीगोई और कूकर में सीटी लगा के चड़ा दिया, और सांबा टेस्टी बनी है, और इसमें मैंने राई का बगार बना दिया, तो यह बहुत ही टेस्टी बनी है, आपको पता ही है दाल न्यूटिशियस होती है, प्रोटीन से भरपूर होती है, लौकी का गुणगान क्या करूं, बाबा राम देव ने हमें सिखाया लौकी की महता, और सोच रहे होंगे कि मैंने ये एक ही इडली लिये, एक ही इडली नहीं है, मैं 3-4 इडली और खाने वाली हूँ, और आपको ये रेसिपी मैं कभी शेयर करूंगी, मैं आज बनाते समय शूट नहीं कर पाई, तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बता ही है, तो इंजॉइ करती हूँ मैं और आप भी आजएए फ्रेंड्स, इंजॉइ करने के लिए, थैंक्यू सो मच, थैंक्स फर वाचिंग माई वीडियो